आपकी worksheet नंबर एक सौ उनतीस। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, हिंदी की worksheet है, लिख लेंगे, क्लास, डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। आज फिर हम वही कविता पढ़ने वाले हैं, तितली और कली, ठीक है? तो चलिए पढ़ते हैं इसको, देखिए क्या लिखा है। क्या आप जानते हैं 10 दिसंबर के दिन प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये सभी मनुष्य को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। मानवाधिकार वह मौलिक अधिकार है जो सभी मनुष्य को स्वतंत्र शिक्षा, स्वतंत्रता और समानता प्रदान करते हैं। इन अधिकारों के अनुसार किसी भी व्यक्ति के साथ जाति, वर्ण, लिंग, भाषा, धर्म, राजनीति व अन्य विचार प्रणाली किसी देश या सामाजिक विशेषण में जन्म लेने के लिए या संपत्ति या किसी भी अन्य प्रकार की मर्यादा आदि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। आज 10 तारीख है बच्चों, तो देखिए 10 तारीख को ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। ये किस लिए मनाया जाता है? ये इसलिए मनाया जाता है ताकि जो रूल्स, जो हमें अधिकार गवर्नमेंट की तरफ से मिले हुए हैं, जैसे कि पढ़ने का अधिकार, हम सब एक बराबर है, इसका अधिकार, ये हर इंसान को नहीं पता होता, ताकि इनके बारे में हर किसी को जागरूक किया जा सके, ठीक है। इसीलिए इस दिन को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि मनाते हैं। पूरे विश्व में मनाया जाता है। हर देश में अपने अलग-अलग अधिकार हैं, हर जगह के लोगों को जो जहाँ रहता है वहाँ उसको अलग-अलग अधिकार दिए जाते हैं, लेकिन सब जगह तीन चार अधिकार सेम है। नंबर वन के सबको पढ़ाई का अधिकार है, सबको एक साथ रहने का अधिकार है, सबको समान अवसर प्रदान होने का अधिकार है, है ना, और कभी भी किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा। ये चार पांच ऐसे अधिकार हैं जो हर मुल्क में एक जैसे हैं। अब लिखा है कविता पूरी करना। चलिए इसे पूरी करते हैं। पहला प्रश्न लिखा है, बच्चों आपने तितली और कली कविता पढ़ी है ना? इसी तरह लालू ने भी कविता पढ़ी और वह पीलू को सुनाने लगा। अब लालू एक बच्चा, उसने कविता पढ़ी और वो पीलू को सुनाने लगा। उसने नीचे कुछ लिखी पंक्तियाँ कुछ को याद करके याद है पर कुछ वह भूल गया। अब बच्चों क्या आप कविता को पूरा करने में लालू की मदद करेंगे? लालू को कुछ कविता की पंक्तियाँ याद है लेकिन बाकी वो भूल गया। आइए कविता की इन पंक्तियों को पूरा करने में लालू की मदद करते हैं। तो चलिए हम लोग लालू जी की मदद करते हैं कि देखिए ये क्या-क्या भूल गए। तो अब देखिए यहाँ आपका लिखा हरी डाली पर लगी हुई थी कली, है ना। तो इस तरह से ये आपकी उसी का हिस्सा है किताब की पोएम का। तो चलिए एक काम करते हैं, ये चार आपका पहला पैराग्राफ, दूसरा पैराग्राफ और तीसरा पैराग्राफ आप लोग इसे देख लीजिए, ठीक है। अब मैं आपको आंसर दिखाऊंगी तो आप साथ-साथ उसको वहीं से कर लेंगे, ठीक। चलिए तो हम लोग आंसर पढ़ते हैं। देखिए यही आपके चैप्टर है तितली और कली, उसी पे देखिए ये हरी डाली पर लगी हुई थी, तो कली आपको दिया है तो आप यहाँ से लिखेंगे नन्ही सुंदर एक कली, ठीक है। तितली उस पर आकर बोली, अब ये भली आपको दिया हुआ है तो आप क्या लिखेंगे, तुम लगती हो बड़ी भली, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ दिया गया था अब जागो तुम आँखें खोलो, फिर आगे क्या है? खोलो, है ना? तो यहाँ क्या आ जाएगा? हम और संग हमारे खेलो, ठीक? तो अब क्या लिखा है? आ, ये आपका लिखा हुआ था फैले सुंदर महक तुम्हारी गली, तो क्या लिखेंगे? महक सारी गली गली, ठीक है? तो ये लाइन आपको लिखनी है, ठीक है? इसी तरह से यहाँ से ये लाइन आपको लिखनी है, तो आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। इसके बाद तीसरा पॉइंट जो था वो यहाँ लिखा है, कली छिटक कर खिली रंगीली, ठीक है? उसके बाद है बात, तो यहाँ से आपको लिखना है तुरंत खेल की सुनकर बात, यानी जैसी उसे खेलने की बात सुनाई दी वो जल्दी से खेल गई। साथ हवा के लगी भागने, ठीक है, तितली छूने उसे चली। तो अब यहाँ तक लिखा हुआ था, तो आप यहाँ लिखेंगे तितली छूने उसे चली। कुल मिला के बात इतनी है कि ये तीनों पॉइंट्स जो आपने यहाँ लिखे, पहला, दूसरा और ये तीसरा, इनको पूरा पूरा आप लोग कॉपी पे लिख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, आपका दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, नीचे कविता की कुछ अधूरी पंक्तियां व चित्र दिए गए हैं, क्या आप नीचे दिए गए चित्रों की मदद से इन पंक्तियों को पूरा करने की कोशिश करेंगे? जी हाँ, बिल्कुल करेंगे। तो चलिए करते हैं। टप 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 टप, अब क्या आएगा? बरसे, तो क्या आएगा? पानी। टप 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 पानी बरसे, पापा में आ का डंडा, नाना में बड़ी ही की मात्रा, पानी। टप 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 पानी बरसे, टिम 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 टिम, अब क्या आ जाएगा? तारे। ता, ता में आ का डंडा, रा, रा में ऊपर एक ही मात्रा, तारे। तो क्या आ जाएगा? टप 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 पानी बरसे, टम टम ओ टिम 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 तारे चमके, ठीक है। छुक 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 चलती रेल, रा रा में एक ही मात्रा, ला रेल। छुक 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 चलती रेल, आओ हम भी खेले खेल। तो आप ये आसानी से कर सकते हैं। चलिए तो आज की worksheet को हम यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.